हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं कि कैसे आप options ट्रेडिंग में candle blending का इस्तेमाल कर सकते हैं, candle blending को यूज करके कैसे हम options में ट्रेडिंग कर सकते हैं, इसके ऊपर हम इस वीडियो में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। और candle blending के ऊपर हमने कई सारे वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं और उस कॉन्सेप्ट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होगा, नहीं इन्फॉर्मेशन है तो थोड़ा बहुत मैं आपको ओवरव्यू candle blending के बारे में भी दे दूंगा। अब बहुत सारे लोग candle blending के कॉन्सेप्ट को जानते हैं, लेकिन उसका सही तरीके से इस्तेमाल options ट्रेडिंग में नहीं कर पाते हैं। एज ए रिजल्ट वो options ट्रेडिंग में नुकसान कर बैठते हैं। तो उसी के ऊपर हमने ये वीडियो बनाया और इस वीडियो में हम डिटेल से देखेंगे कि कैसे हम candle blending टेक्निक का यूज़ करते हुए options में ट्रेड कर सकते हैं और काफ़ी हद तक अपने options ट्रेड को प्रॉफिटेबल भी बना सकते हैं। तो चलिए इसको सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि candle blending होता क्या है। जिनको कॉन्सेप्ट नहीं पता उनको यहाँ पे छोटा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ कि candle blending होता क्या है। candle blending में हम क्या करते हैं, दो या दो से ज़्यादा कैंडल को एक साथ ब्लेंड करते हुए उसको एक कैंडल बनाते हैं। और इसमें हम क्या करते हैं, पहले कैंडल का ओपनिंग पॉइंट लेते हैं और लास्ट कैंडल जो भी बनता है उसका हम क्लोजिंग पॉइंट लेते हैं और उस बीच में जो भी हाई बना है वो हमारा हाईएस्ट पॉइंट होता है और जो भी लो बना है वो हमारा लोएस्ट पॉइंट बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम यहीं पे आपको दिखाना चाहेंगे, अगर हमें इस कैंडल से लेके इस कैंडल तक इतने सारे कैंडल को एक साथ ब्लेंड करना हो तो हम कैसे ब्लेंड करेंगे, candle blending होगा क्या। देखिए ये कैंडल आपका ओपन हुआ है, तो पहले कैंडल का हमने ओपनिंग पॉइंट ले लिया और उसके बाद लास्ट कैंडल कौन सा ये है, इसका क्लोजिंग पॉइंट, ये आपका यहाँ पे ओपन हुआ, क्लोजिंग दिया यहाँ पे, ये कैंडल आपका यहाँ पे क्लोज हो गया, तो ये कैंडल का बॉडी बन जाएगा। उसके बाद हाईएस्ट पॉइंट क्या है, हाईएस्ट पॉइंट भी लगभग यही है, थोड़ा सा ऊपर है, तो ये मेरा ऊपर में छोटा सा टेल बन गया। नीचे में लोएस्ट पॉइंट क्या है, ये है लोएस्ट पॉइंट, तो जो नीचे में टेल जाएगा वो ये वाला। तो इन सारे कैंडल को ब्लेंड करके, इन सारे कैंडल को ज्वाइन करके हम एक कैंडल बना सकते हैं जो कि हमें ओवरव्यू इंडिकेशंस दे रहा है कि यहाँ पे प्राइस ऊपर साइड की तरफ जाने वाला और इसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया भी है। तो इस तरीके से हम candle blending टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं ट्रेडिंग में। लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे कि इसका इस्तेमाल हम options ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले candle blending आपने सीख लिया। अब candle blending का इस्तेमाल को लेके बहुत सारे लोगों के मन में डाउट रहता है और candle blending का इस्तेमाल हम वहां पे नहीं करते हैं जहां पे हमें मार्केट का डायरेक्शन क्लियर कट समझ में आ रहा है। हम वहां पे इस्तेमाल करते हैं जहां पे हमें मार्केट का डायरेक्शन समझ में नहीं आ रहा, जहां पे हम मार्केट को लेके कंफ्यूज हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। इसके बाद यहाँ पे आपका ऊपर में टेल बनना स्टार्ट हो गया, यहाँ पे आपका ऊपर में एक अच्छा खासा टेल बना है। उसके बाद क्या हुआ, एक और ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया, लेकिन यहाँ पे जो टेल बना है वो नीचे में बना है। मतलब ये कैंडल हमें क्या दिखा रहा है, ये कैंडल हमें दिखा रहा है कि काफी हद तक यहाँ पे सेलर्स मार्केट में हावी है, लेकिन उसके जस्ट बाद जो कैंडल फॉर्म हो रहा है, अगला पंद्रह मिनट बाद हमें क्या पता चल रहा है कि मार्केट में बायर्स हमें हावी होते हुए दिख रहे हैं। तो कभी कैंडल्स बता रहा है कि सेलर्स हावी है, कभी बायर्स हावी है, यानी कैंडल यहाँ पे हमें क्लियर पिक्चर नहीं दे रहा, हम टोटली कंफ्यूज है। उसके बाद वापस से एक और रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो गया और यहाँ पे हम टोटली अब कंफ्यूज हो गए कि मार्केट का डायरेक्शन यहाँ पे क्या होगा, हमें समझ में कुछ भी नहीं आ रहा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, candle blending टेक्निक का यूज करते हुए इस पिक्चर को क्लियर करना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन तीनों कैंडल को एक साथ ज्वाइन करके एक कैंडल फॉर्म करेंगे। तो सबसे पहला कैंडल ओपन कहाँ पे हुआ है, ये आपका ओपन हुआ है इस पॉइंट पे। उसके बाद क्लोज कहाँ पे दिया है, लास्ट वाला कैंडल यहाँ पे क्लोजिंग दिया है, इससे जस्ट ऊपर हमें यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिला है। उसके बाद नीचे में जो टेल है इन तीनों में सबसे लोएस्ट पॉइंट ये वाला है, तो ये इसका लो बन जाएगा, और हाईएस्ट पॉइंट ये है तो ये इसका हाई बन जाएगा। तो हमें इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। अब इस कैंडल में लॉन्ग टेल कहाँ पे है, लॉन्ग टेल आपका ऊपर साइड की तरफ, मतलब ये तीनों कैंडल मिलके हमें क्या दिखा रहा है, ये तीनों कैंडल मिलके हमें बता रहा है कि ओवरऑल मार्केट में किसका कब्जा है, मार्केट में सेलर्स का कब्जा है, और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। यानी अब हमें मार्केट का डायरेक्शन है वो काफ़ी हद तक क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया। अब इसके बेसिस पे हम options में ट्रेड कैसे लेंगे ये भी हमें यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे कि हमें यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना कब है। यहाँ पे मैं इसको लेके एक क्लियर ड्राइंग्स कर लेता हूँ, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या, इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे, यानी इन तीनों कैंडल का लोएस्ट पॉइंट ये इसको मार्क कर लिया और हाईएस्ट पॉइंट ये इसको मार्क कर लिया। अब यहाँ पे सेलर्स हावी होते हुए दिख रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबल चांस है कि यहाँ पे हमें ब्रेक डाउन देखने को मिलेगा, नीचे साइड की तरफ मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। जैसे ही प्राइस इसके नीचे जाएगा क्या करेंगे, वहां पे हम स्ट्राइक प्राइस नोट कर लेंगे और उस स्ट्राइक प्राइस में हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया है और यहाँ पे अगर हम लेवल्स की बात करें तो लेवल्स है आपका 42 43 के करीब, और हम लोग स्लाइटली इन द मनी जाना प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 42 50 के स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे पुट साइड की तरफ। अब इसी में हम लोग ट्रेड करेंगे। अब हमारा candle blending का काम यहीं पे खत्म हो गया। बस हम इसके बेसिस पे क्या करेंगे, अपने स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे, यानी कौन से स्ट्राइक प्राइस में हमें ट्रेड करना है वो हमें यहाँ पे पता चल गया। और हमारा व्यू निगेटिव साइड की तरफ है, ब्रेकडाउन दिया है, तो इस options को हम बाई करना प्रेफर करेंगे। तो चलिए अब हम सीधे 4250 के पुट options वाले चार्ट पे चलते हैं।
तो देख सकते हैं हम डॉक्टर रेड्डी की बात कर रहे थे। डॉक्टर रेड्डी का ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर 4250 का पुट options वाला चार्ट है और ये भी 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अब चार्ट के ऊपर ही बात कर लेते हैं। 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है तो इसके बेसिस पे हम इंट्राडे ट्रेड आसानी से कर सकते हैं, बीटीएसटी ट्रेड भी कर सकते हैं और चाहो तो आप स्विंग ट्रेडिंग में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो टाइम फ्रेम थोड़ा बहुत इंक्रीज करके। और इसको हम किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है टाइम फ्रेम को लेके। लेकिन यहाँ पे हम एक चीज़ देखना चाहेंगे कि जो हमें सिग्नल्स मिला था वो कब मिला था, वो टाइम हमें यहाँ पे नोट करना होगा। और यहाँ पे जो ब्रेकआउट हमें मिला था 11 ए एम के करीब मिला था, यानी 11 ए एम के करीब यहाँ पे हमें ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना है। अब देखिए 11 ए एम यहाँ पे कब हो रहा है, ये हो रहा, यानी लगभग 84 के करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ अपना पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, यानी इस लेवल पे हम बाई करेंगे। यानी यहाँ पे हम एग्जैक्ट क्या कर रहे हैं, डॉक्टर रेड्डी के 4250 के पुट options को यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, बाई कर रहे हैं। कितने रुपीज के प्रीमियम पे, 84 के प्रीमियम पे हम इसको बाई कर रहे हैं। मेरा फाइनल ट्रेड ये होगा। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा ये भी हमें समझने की जरूरत है। अब टारगेट प्राइस के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की करें तो आप 10-10% का टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे राउंड फिगर में बात करें तो लगभग आपका 9 पॉइंट या फिर हम 10 पॉइंट ही ले लेते हैं, 94 ले लेते हैं, फिर आपका 104 ले लेते हैं, फिर आपका 114 ले लेते हैं। तो इस तरीके से आप लगभग 2 3 10-10% के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। फिर आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, या नहीं तो अगर आपको प्रॉफिट बुक करना है तो आप प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। और यहाँ पे भी अगर आप देख सकते हैं जिस टाइम पे हमने CANDLE BLENDING किया था, यहाँ पे भी ज़्यादा कुछ पिक्चर क्लियर नहीं है। यहाँ पे भी लगभग 3-4 कैंडल ने आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया है और हमें क्लियर पिक्चर नहीं मिल रहा। रेड कैंडल फॉर्म होने के बावजूद भी प्राइस नीचे साइड की तरफ जाता हुआ नहीं दिख रहा। तो आप चाहो तो यहाँ पे भी CANDLE BLENDING कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे CANDLE BLENDING करना सही नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी हमें जनरली ज़्यादा देखने को मिलता है इन कंपेरिजन टू स्पॉट। इसलिए सारा काम हम स्पॉट पे करेंगे। स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे हम टाइम नोट कर लेंगे और उस टाइम पे यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे। उसके बाद टारगेट सेट करने का काम हम यहीं से करेंगे। फिर हमें ज़्यादा स्पॉट पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ मेजर चेंजेस होता है तो फिर हम वहाँ पे जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप CANDLE BLENDING की मदद से आप options में ट्रेड ले सकते हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप options ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो इसको लेके हमने एक कोर्स डिजाइन किया है। उसके लिए आपको हमारा mobile app equity2commodity को डाउनलोड करना होगा फ्रॉम प्ले स्टोर, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहाँ पे हमने पूरा बेसिक से बताया options ट्रेडिंग का फ्रॉम एडवांस, और वो कोर्स सीखने के बाद आप खुद से एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर की तरह काम कर सकते हैं फ्यूचर options में। फ्यूचर options का सारा डिसीजन आप खुद से ले सकते हैं, ऑप्शन चेन को स्टडी करना सीख सकते हैं। तो अगर आपको वो सारा कुछ सीखना है तो आप हमारा मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए और कोर्स को आप जरूर एक बार देख लीजिए। अगर आपको पसंद आता है तो आप उसको इनरोल कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आना चाहेंगे। दूसरे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल देखें तो दूसरा एग्जाम्पल है हमारा हीरो मोटोकॉर्प का 15 मिनट वाले चार्ट पे आए, यानी यहाँ पे भी आप इंट्राडे ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं। अब मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि CANDLE BLENDING हमें करना कब है, जब हमें मार्केट में कंफ्यूजन देखने को मिले तभी हमें CANDLE BLENDING करने की ज़रूरत है। देख सकते हैं यहाँ से प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है। अब यहाँ पे जबरदस्त रेड कैंडल फॉर्म किया, उसके बाद क्या किया, एक ग्रीन कैंडल फॉर्म किया long tail at the bottom. That means to यहाँ पे जो बायर्स हैं वो काफ़ी हद तक मार्केट को कंट्रोल करने की कोशिश करें। बायर्स यहाँ पे थोड़े बहुत स्ट्रांग दिखना स्टार्ट कर दिए, बायर्स का एंट्री दिख गया। लेकिन अगले ही 15 मिनट बाद क्या हुआ, long tail at the top वाला कैंडल वापस से देखने को मिल गया। मतलब यहाँ पे हमें ये भी पता चल रहा है कि सेलर्स भी काफ़ी हद तक स्ट्रांग हमें दिख रहे हैं। मतलब यहाँ पे हम टोटली कंफ्यूज हैं कि मार्केट का डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ है या फिर ऊपर साइड की तरफ है, और दोनों एक दूसरे के अपोजिट कैंडल का फॉर्मेशन किया। यहाँ पे हम कैंडल्स के नाम पे नहीं जा रहे, हम सिर्फ उसके नेचर के ऊपर बात कर रहे हैं ताकि जिस बिगनर्स को कैंडल का नाम नहीं पता वो भी आसानी से ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि कैंडल का नाम अगर आपको याद भी होगा उससे आपको कोई रिवॉर्ड मिलने वाला नहीं है। आपको रिवॉर्ड मिलेगा अगर आप इसको सही तरीके से एनालाइज करके ट्रेड लेते हैं, तब आपको रिवॉर्ड मिलने वाला है। उसके बाद आपको अगला एक और ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया जो कि हमें और ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया कि मार्केट का डायरेक्शन वाकई अप साइड की तरफ है या नीचे साइड की तरफ है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंफ्यूज हैं तो इन तीनों कैंडल को यहाँ पे हम ब्लेंड करने की कोशिश करेंगे। ब्लेंड करके देखते हैं कि यहाँ से क्या क्लियर पिक्चर हमें मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा। मिल रहा है तो फिर हम options में स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे, नहीं मिल रहा तो फिर हम इसके बाद ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, हम ट्रेडिंग पोजीशंस को अवॉइड करेंगे। तो यहाँ पे पहले कैंडल की अगर हम बात कर लें तो ये आपका ओपन हुआ है इस पॉइंट पे, और उसके बाद जो यहाँ पे हमें कैंडल क्लोजिंग दिख रहा है वो क्लोजिंग दिख रहा है यहाँ पे, मतलब ये काफ़ी ऊपर आपका क्लोजिंग दिया है और ये आपका हाई यहाँ पे बनाया है, लो यहाँ पे बनाया है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, ये आपका एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन बॉडी वाला कैंडल बन गया जिसमें हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रीन बॉडी देखने को मिल रहा है और ये हमें क्लियर पिक्चर दे रहा है कि प्राइस यहाँ से आपका अप साइड की तरफ जाने वाला है, यानी यहाँ पे हमें अप साइड की तरफ मोमेंटम जाने के चांसेस हमें ज़्यादा दिख रहे हैं। इसलिए हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को यहाँ पे हम मार्क कर देंगे। जैसे ही प्राइस इस पॉइंट के ऊपर निकलेगा हम क्या करेंगे, options में स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे। और यहाँ पे अगर हम लेवल्स की बात कर लें तो जो लेवल्स आपका बन के आ रहा है 2753 के करीब आ रहा है, तो यहाँ पे हम क्या प्रेफर करेंगे, 2750 स्ट्राइक प्राइस का कॉल options को बाई करना प्रेफर करेंगे। अब हमें कहाँ पे आना, अब हमें हीरो मोटोकॉर्प के 2750 के कॉल options वाले चार्ट पे आना है। तो चलिए यहाँ पे हम इसके चार्ट पे चलते हैं और फिर वहाँ पे हम डिसीजंस लेंगे कि हमें ट्रेड कब करना है। और यहाँ पे हम टाइम नोट कर लेते हैं, टाइम है आपका 12:45 के करीब, जहाँ पे हमने ट्रेड लिया था स्पॉट वाले चार्ट में। तो यहाँ पे देखिए अब हम आ गए हीरो मोटोकॉर्प के 15 मिनट चार्ट में, 29 ऑफ सितंबर वाला एक्सपायरी है और 2750 का ये कॉल options है जिसका जिक्र हमने किया था। और यहाँ पे हमने टाइम आपको क्या बताया था, 12:45 के करीब टाइम बताया था, देख लेते हैं 12:45 आपका यहीं पे हो रहा है। तो यहाँ पे जो हम एंट्री लेंगे वो लगभग हम आपके 50 के लेवल के करीब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी हमें कंफ्यूजिंग मूव ही देखने को मिला जहाँ पे हमने कैंडल ब्लेंड किया है। तो जो चीज़ वहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है उसका काफ़ी हद तक पिक्चर हमें यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे भी आप CANDLE BLENDING का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उतना क्लियर पिक्चर नहीं मिलेगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन यहाँ पे रह जाएगा। इसलिए जो CANDLE BLENDING का काम हमें करना है स्पॉट में ही करना, फिर वहाँ पे स्ट्राइक प्राइस जैसे हमें मिल जाता फिर हमें उसका काम छोड़ देना, फिर हमें स्ट्राइक प्राइस के चार्ट पे आ जाना है। अब हम यहाँ पे 50 पे इसको बाई करेंगे और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, टेन टेन परसेंट का अपना टारगेट प्राइस रखेंगे और लोएस्ट पॉइंट को हम एसएल के रूप में रख सकते हैं। वहाँ पे भी जो हमारे लिए लोएस्ट पॉइंट था वो हमारा स्टॉप लॉस बन जाता। उसके बाद हम 55, 60, 66, 72 इस तरह के टेन टेन परसेंट के टारगेट प्राइस के लिए आप जा सकते हैं। और जब भी आपको यहाँ पे 30% टू 50% का रिटर्न मिल जाए तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेना है, या नहीं तो आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए भी चल सकते हैं, उससे भी आप अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम CANDLE BLENDING टेक्निक को यूज करते हुए स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किए और फिर options में ट्रेड करना सीख गए, आसानी से options में हमने ट्रेड लिया। तो इस तरीके से आप CANDLE BLENDING को यूज करके options में ट्रेड ले सकते हैं। ये काफ़ी सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।